Hi everyone, welcome to Dubai Life. After a very very long break, I am back uh, with a new place uh, for you और आज जो है हम आ पहुँचे हैं Global Village में। Global Village में आपको पिछले साल भी घुमा चुकी हूँ, बट इस साल 2022 में 2022 में Global Village में क्या कुछ अट्रैक्शंस हैं, कैसा दिख रहा है, एक ग्लिम्स, एक न, एक नज़ारा मैं यहाँ का आपको दिखा देती हूँ, ताकि अगर आप यहाँ आ रहे हैं, दुबई आ रहे हैं या दुबई में रहते हैं, तो you will get a fair idea about this place और आपको पता लग जाएगा कि आपको क्या-क्या घूमना है और क्या-क्या देखना है। तो this time इस बार हमने शुरुआत की इंडिया से, आ, इंडिया पवेलियन से, और यहाँ पर एंटर करते ही जो सबसे ज़्यादा मैं देख रही हूँ वो ये कि स्टॉल्स तो हैं ही इंडिविजुअल, बट बीच में कई सारे छोटे-छोटे स्टॉल्स लगे हुए हैं Jewellery के, ऑथेंटिक Jewellery के, और आपके जो खिलौने होते हैं उसके। और यहाँ मैं देख रही हूँ कि ये राजस्थान और गुजरात, ये प्रोमिनेंट है ये जगह। यहाँ पर इस तरह की Jewellery और इस तरह का जो सामान देखने को मिलता है, बिंदी हो गई, बैंगल्स हो गई, या जितना भी श्रृंगार का सामान है वो आपको छोटा मोटा यहाँ आपको इन कियोस्क में देखने को मिलेगा इंडिया वाला। और खिलौने मिलेंगे जो झुनझुने या बजाने वाले बजनी टाइप के खिलौने आपको देखने को मिलते हैं इंडिया में। तो छोटी मोटी जो चीज़ें हैं वो इस तरीके से आपको बाहरी छोटी छोटी शॉप्स में दिखेंगे। और जो लेडीज़ यहाँ पर जो बैठी हुई हैं इन छोटे स्टॉल्स के ऊपर में, वो बिल्कुल ऐसे ही ऑथेंटिक वे में ड्रेसअप हो रखी हैं। दे will offer you और वो बुला बुला कर आपको दिखाते हैं सामान। एंड हिना भी, मेहंदी भी लगा रहे हैं यहाँ पर, तो वो एक अट्रैक्शन है इंडिया पवेलियन का। And when you go ahead, और जैसे हम अंदर जाते रहते हैं तो हमें कई सारे बड़े-बड़े जो हैं स्टॉल्स दिख रहे हैं Jewellery के, फुटवेयर के, कपड़ों के, काफ़ी सारा सामान। और इंडिया की ख़ास बात, सबसे अच्छी चीज़ ये है कि हर स्टेट का सामान और हर स्टेट की झलक जो है आपको यहाँ इस पवेलियन में दिख जाएगी। काफ़ी टाइम से जो लोग इंडिया नहीं गए हैं छुट्टी में, वो यहाँ पर आकर फील करेंगे कि इंडिया पवेलियन में आकर के हम जैसे इंडिया में ही आ गए हों, वो ही सारे बाज़ार वाला फील आपको आएगा। और अच्छी चीज़ यह है कि हर स्टेट का फील आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा।
The Glow of this daily war. I need so much more than just holy water.
और यहाँ पर मैं देख रही हूँ सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का एक बड़ा सा स्टैचू भी इन्होंने यहाँ पर लगाया हुआ है। चाय, समोसा आ, सब कुछ पूरा पूरा इंडिया आपको यहाँ पर आ, जो है नज़र आ रहा है Global Village में। और फिर चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे दूसरे पवेलियंस भी चेक करते हैं। सो now after this जो है हम एंटर कर रहे हैं ईरान में और ईरान जो है पवेलियन बड़ा ही सिस्टमेटिक वे में दिख रहा है यहाँ पर अरेंज लग रहा है और यहाँ पर एक अलग सा एक फील आ रहा है। ईरान बहुत ही खूबसूरत लग रहा है यहाँ पर, चाहे हम यहाँ के कारपेट्स देखें, बड़े ही खूबसूरत कारीगरी वाले, हाथ की कारीगरी वाले कारपेट्स हैं, रग्स हैं, आ, वो दिख रहा है। एंड Spices, यहाँ के जो Spices हैं, नट्स हैं, सैफरन है, honey, all these things are famous होती है ईरान की। तो वो जब हम यहाँ पर एंटर कर रहे हैं तो हमें आ, बड़े अच्छे ढंग से तरीके से लगाए हुए आ, सभी चीज़ें दिख रही हैं। एंड सैफरन की जो केसर की स्मेल है वो आपको पूरे पवेलियन में जो है महकती हुई दिखेगी। बड़ी प्रोमिनेंट, बड़ी ऑथेंटिक स्मेल है केसर की, सैफरन की। एंड जो नट्स और Spices इन्होंने तरह तरह के लगाए हुए हैं, 80 से ज़्यादा मैंने यहाँ पूछा था तो 80 से ज़्यादा इन्होंने यहाँ पर लगाया हुआ है। इसमें कुछ माउथ फ्रेशनर्स भी इंक्लूडेड हैं। तो बड़ा ही खूबसूरत सा ईरान पवेलियन है, बड़ा ही प्यारा सा। और यहाँ पर साथ ही साथ हम यहाँ पर एक परफॉर्मेंस भी देख रहे हैं ईरान पवेलियन में। हर पवेलियन में एक स्टेज बनाया हुआ है जहाँ पर अक्सर जो है शाम को कुछ ना कुछ परफॉर्मेंसेस चलते रहते हैं और जो मेन स्टेज है वहाँ पर आपको सेलिब्रिटी वाले परफॉर्मेंसेस अक्सर देखने को मिलते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, निकलते हैं ईरान पवेलियन से। आज जो है काफ़ी सारी चीज़ें मैंने दिमाग में सोची हुई हैं कवर करने की। And today being a week day still there is, आप देख सकते हैं यहाँ पर अच्छी खासी भीड़ है, काफ़ी सारे लोग आए हैं। Global Village is one place जहाँ पर लोगों को आ, जो है हर साल मोर और लेस सेम होता है, कुछ अलग कुछ नया नहीं होता, बट फिर भी लोग यहाँ बड़ी तादाद में हर साल आते हैं, एंजॉय करते हैं। And it's it's a open market, it's a open place जहाँ पर लोग खाते पीते हैं, मस्ती करते हैं, स्टॉल्स में घूमते हैं, शॉपिंग करते हैं। Then you have rides also. So एक बड़ा ही अच्छा यहाँ पर आकर फील होता है एंड वेदर बहुत अच्छा होता है तो डेफिनेटली घूमने में, चलने में बहुत मज़ा आता है। बड़ा ही बहुत बड़ा जो है ये पूरा कैंपस है, पूरा एरिया है, बट स्टिल लोग चलते हैं फिरते हैं और खूब देर तक यहाँ घूमते हैं। शाम को चार बजे जो है Global Village के डोर्स ओपन हो जाते हैं और रात में बारह बजे तक खुले रहते हैं। अच्छा जो लोग ज़्यादा वॉक नहीं कर सकते उनके लिए व्हील चेयर्स अवेलेबल हैं, छोटे छोटे स्कूटर्स भी यहाँ पर अवेलेबल हैं, तो वो आप रेंट पर ले सकते हैं बाहर से और फिर आप पूरे स्कूटर पर जो है अपना सैर कर सकते हैं, पूरा Global Village घूम सकते हैं। यहाँ जब हम बाहर निकल रहे हैं दूसरे पवेलियंस में जाने के लिए तो I can see this water canal जो इन्होंने बनाया हुआ है, बड़ा ही खूबसूरत सा, जहाँ फाउंटेन्स भी and this blue water gives you a very beautiful feel. बहुत अच्छा लग रहा है, लोग यहाँ पर पिक्चर्स क्लिक करवा रहे हैं। एंड uh, वहाँ उस तरफ जब हम देखते हैं तो वहाँ पर आबरास खड़े हुए हैं, तो you can take abra rides also. और फ्लोटिंग मार्केट भी है एक पूरा, uh, जिस तरह थाईलैंड में हम देखते हैं फ्लोटिंग मार्केट बना रहता है, उसी तरीके से यहाँ पर भी फ्लोटिंग मार्केट बना हुआ है। And it's a huge huge place जहाँ पर आपको जैसे इंडिया स्टॉल के बाहर मैंने देखा एक पूरी लेन है जहाँ पर पूरे इंडिया का ही खाना पीना है, चाहे वो दिल्ली का हो, साउथ का हो या डिफरेंट डिफरेंट जगह का चाट पकौड़े हो, तो वो सब पूरा इंडिया पवेलियन के बाहर पूरी एक इन्होंने लेन टाइप की बनाई हुई है। तो people enjoy food also here, authentic food. And here specially I have seen every time I come here लोग टर्किश पोटैटो, टर्किश वो spiral potatoes and ice cream, ये सभी चीज़ें जो है ना, ये बड़ा street food of the world people can see here and find out and they relish and enjoy. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड आगे अब uh, मैं देख रही हूँ ये है यमन का पवेलियन। यमन के बाहर मैं खड़ी हूँ और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे गरम मसाले की और you know all the spices are really really इतना प्रोमिनेंट स्मेल आ रही है, इतनी खुशबू आ रही है बाहर तक। एंड when I enter तो it looks like a local market, पूरा ऐसा फील आ रहा है जैसे यमन के किसी लोकल मार्केट में हम आ गए हैं। और जैसे ही हम एंटर होते हैं लोग हमें बुलाते हैं, कोई हमें अखरोट तोड़ करके खिला टेस्ट करवा रहा है। Then आगे हम बढ़ते हैं तो people are have different types of honey, यहाँ पर शहद है तरह तरह का लोगों के पास, तो वो हमें बुला बुला कर टेस्ट करवा रहे हैं। Then you have spices and बहुत खूबसूरत जो है तरीके से इन्होंने पूरा ये जो फील दी है यहाँ पर लोकल मार्केट की यमन के, वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। And the music, the background music of course in every pavilion you will get to hear. And चलिए इस इस uh, में ये जो पवेलियन है यमन, ये औरतों का, फीमेल्स के लिए बड़ा ही ख़ास होगा because you will get variety of things over here. आपको यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें जो है uh, मिलेंगी किचन से रिलेटेड और सिरप्स, शरबत वगैरह मिलेंगे डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स के। बड़ा मैंने एक बार लास्ट टाइम लिया था यहाँ से, I really loved it. तो ये ये सारी चीज़ें आपको Global Village में जो हैं मिल जाती है। It's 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 a big thing and फिर उसके बाद हम एंटर कर रहे हैं यमन के बाद में हम जा रहे हैं इजिप्ट में। और इजिप्ट बड़ा ही कलरफुल एंड वाइब्रेंट सा पवेलियन है। और यहाँ पर सारे जो ड्रेसेस हैं, कॉस्ट्यूम्स हैं, हम बैले डांसिंग वाले ब्यूटीफुल कलरफुल कॉस्ट्यूम्स देख रहे हैं और जो वो बेल्ट्स पहनते हैं वो देख रहे हैं, ज्वेलरीज देख रहे हैं। तो ये बड़ा ही वाइब्रेंट सा इजिप्ट आ, मुझे लगा। एंड साथ ही साथ मोरक्को भी है, तो मोरक्को में भी एक बार जाकर फटाफट से आ, देख कर आते हैं कि कैसा है Morocco. Again it's very very beautiful, बहुत खूबसूरत लग रहा है। यहाँ के जो मोरक्को के जो Traditional ड्रेसेस हैं वो यहाँ एंटर करते ही दिख रही हैं। बड़े खूबसूरत फैब्रिक्स, बहुत खूबसूरत designs, work, thread work and बहुत प्यारा सा हैंड वर्क है। तो ये ये मोरक्को में मुझे बहुत अच्छा लगा। And then you will see footwear also. लोग यहाँ मज़े की बात यह है कि ऐसा नेचुरल सा फील आ रहा है कि लोग यहाँ फुटवेयर साथ ही साथ बना भी रहे हैं या स्टिच कर रहे हैं, whatever. So I can see that. And फिर यहाँ uh, जो मोरक्को पवेलियन है वहाँ पर जो डांस परफॉर्मेंस हो रहा है, that's that music is really really very catchy. बड़ा ही अच्छा सा मूड को अपलिफ्ट कर देने वाला ऐसा म्यूज़िक है। एंड आप थिरकने पर जो है मजबूर टाइप के हो जाते हो कि हाँ चलो हम भी थोड़ा सा ऐसे मूव करते हैं। And it's really very positive. बहुत अच्छा मोरक्को का ये पवेलियन है। And you have so many things here to shop. Variety is like आपको कहीं ऐसी वैरायटी, कहीं ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। आप कितने भी मॉल में घूम लीजिए, दुबई के अंदर कितनी भी जगह चले जाइए, आपको ये जो चीज़ें देखने को यहाँ मिल रही हैं ऑथेंटिक, एकदम रियल ओरिजिनल हर देश की, वो आपको कहीं और ईज़िली देखने को दुबई में नहीं मिलती हैं। तो आज की हमारी मस्ती Global Village में अब एंड हो चुकी है। And now I will say bye bye to you. और नेक्स्ट एपिसोड में मैं फिर से आपको दुबई में लेकर चलूँगी एक और अच्छी सी एक्साइटिंग जगह पर। तब तक के लिए bye bye, take care and keep watching Dubai life.